गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज में आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में गुपतों के जो अंतिम जो सासक हैं उनके बारे में जानकरी प्राप्त करेंगे और ये जो सासक हैं ये ज्यादा सक्तिसाली सासक नहीं थे जिसके का परण गुपतों का पतन भी हुआ था लेकिन इन सासकों के बारे में पढ़ना भी जुरूरी है कई बार कई क्यूशन इनमें से एक्जाम में आते हैं तो वीडियो को अच्छे से आप ध्यान से देखेगा आपको एक्जाम में बहुत ही सहयोग मिलेगा ठीक है तो चलो चलो परण गुपत राजवन्स के गुपत समराटों में से एक था इसका उलेक एरन सिला लेक में तता मंजुश्री मूल कलप नाम गरंथ में मिलता है एरन प्रस्तर स्थम लेक देखेगा इसके बारे में भानुगुपत के बारे में क्या जान कर देता है एरन जो कि मद्धे लेक कहते हैं इसमें भानुगुपत को संसार का सर्वस्रेष्ट वीर अर्था जगती वीर परवीरो तता महान राजा कहा गया है यह लेक उसके मित्र गोपराज का भी उले करता है गोपराज हुणों के विरुद भानुगुपत की ओर से लड़ता हुआ मारा गया तता उसक लेक के पतनी अगनी में जलकर मर गई जो इस्यास में पर्थम होने का प्रमान है ठीक है इसक कि पूछन पूछ लेते हैं पर्थम्सक्ति होने का प्रमान तो वह आपका एरण प्रुद तर इस्थम Alberta है और यह बहनुपराज की जो पतनी थी वह सत्ति हुई थी ठीक है यह लेक यूद के परिणाम का उलेक नहीं करता राई चोदरी का अनुमान है कि बुद्गुप्त के बाद पूर्वी मालवा में जो हून सत्ता इस्तापित हुई उसी का अंत करने के लिए भानुगुप्त ने यह यूद किया और इसमें उसे सफलता प्राप्त हुई इस यूद को स्वतन तरता संग्राम की संग्या दे गई है और बुद्गुप्त के बारे में हम पहले वाले वीडियो में अच्छे से पढ़ चुके हैं ठीक है पर्थम सत्ती होने का प्रमान 510 इस्वी का भानुगुप्त का एरन का अभिलेक है इससे मिलता है पर्थम सत्ती होने का प्रमान का हैं से मिलता है 510 इस्वी के भानुगुप्त के एरन के अभिलेक से ठीक है जिस में किसी गोपराज नामक सेनापती की मर्ति ओपर उसकी पतनी के सत्ती होने का उलेक है वन्य गुप्त का इतिहास तो वन्य गुप्त समराड था और जिसके बारे में हमें गुणे धर जो बांगलादेश के कोमीला में स्तित है के तामरपत्र से जानकारी मिलती है यह तामरपत्र गुप्त समथ 188 अर्थात 507 इस्वी का है नारंदा से उसकी एक मुहर मिली है जिस पर महराजा धीराज का विरूद प्राप्त हुआ है गुणे धर तमरपत्र में उसके दो प्रांतिय सास को विजे सेन एम रुद्र दत के नाम मिलते हैं तदा बोध विहार के लिए कुछ भूमी दान दिये जाने का वर्णन है उसके कुछ स्वान सिक्के भी प्राप्त हुए है कुमार गुप्त तृतिय का इत्यास देखेगा नर्सिय गुप्त के बाद उसका पुत्र कुमार गुप्त तृतिय मगत का राजा बना भीत्री तथा नालंदा मुद्रालेखों में उसकी माता का नाम महादेवी मित्रदेवी मिलता है दामोदरपूर के पांचवे तमरपत्र में किसी सक्तिसाली गुप्त राजा का उलेख मिलता है जिसकी उपादिया परम देवत परम भटारक महराजादी राज मिलती है उसके नाम का केवल प्रथमाकसर कू प्राप्त हुआ है अत्य इस सासक को हमें कुमार गुप्त तृतिय ही मानना चाहिए इस लेग की तिथी गुप्त समध 224 अर्थात 543 इस्वी है कुमार गुप्त तृतिय गुप्त वन्स का अन्ति महान सासक था नालंदा से प्राप्त एक मुद्रा लेग में विश्णु गुप्त का लेग मिलता है जो उसका पुत्र था विश्णु गुप्त ने 550 इस्वी तक राजे किया था इसके बाद गुप्त समराजे छिनन भिनन हो गया था कुमार गुप्त तृते ने अपने पिता नर्शिय गुप्त के समानी सोने के सिक्के चलवाए और उसकी ही तरह अपने नाम के पिछे करमादित्य उपादी लगाई थी सिक्कों में मिलावट के मात्रा लगातार बढ़ती गई जो इस समय के गुप्त सासकों की तेजी से पतन की और जानने को इसपस्ति करता है ठीक है तो इस वीडियो में हमने जो गुपतों के अंतिम सासक हैं उनके बारे में जानकरी प्राप्त की इसी प्रकार से हम और भी आपको जानकरी परदान करेंगे इत्यास विशे से समधित तो बने रहें यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज पे